2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस the bell icon. आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, किस संगठन ने प्रतीकात्मक रूप से पूरे ब्लॉक को L G B T I Q स्वतंत्रता क्षेत्र घोषित किया? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सिंबॉलिकली डिक्लेयर कर दिया गया पूरे एंटायर ब्लॉक को L G B T I Q freedom zone. तो किसने किया है freedom zone L G B T I Q community को? यूरोपियन यूनियन ऑर्गेनाइजेशन ने। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यूरोपियन यूनियन, जिसके अंदर 27 मेंबर ब्लॉक है ये, ठीक है, जिन्होंने फ्रीडम जोन जो है वह L G B T I Q community को कर दिया है। L G B T I Q क्या होता है? इसका मतलब होता है lesbian, gay, bisexual, trans, non binary, intersex and queer. ये पूरी जो कम्युनिटी है इसे freedom zone European Union organisation के द्वारा कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 2001 एफ ओ थर्टी टू समाचारों में है, यह क्या है? तो इसका सही आंसर है ये एक एस्ट्रॉयड है और ये अभी न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यह अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ये जो लार्जेस्ट एस्ट्रॉयड है वह 21 मार्च को अर्थ के सबसे क्लोज होगा। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने आर्थिक और व्यापार मुद्दों पर ब्रिक्स संपर्क समूह की पहली बैठक की अध्यक्षता की है? यहाँ पर बात की जा रही है किस कंट्री के द्वारा चेयर किया गया है first meeting BRICS contact group on economic trades issue. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, इंडिया के द्वारा चेयर किया जा रहा है, पहली मीटिंग है ये, याद रखना आप, BRICS contact group on economic and trade issues पर, ठीक है। इसकी जो थीम है वो क्या है? ब्रिक्स एट द रेट पंद्रह intra BRICS corporation for continuity consolidation and consensus. ये जो पूरी मीटिंग जो थी इसकी पहली वह 9 मार्च से 11 मार्च 2021 तक हुई। अगला क्वेश्चन है, भूरा कोयला से हाइड्रोजन का उत्पादन करने वाले वर्ल्ड के ऑस्ट्रेलिया ने किस कंट्री के साथ साझेदारी की है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा जापान के साथ, ऑप्शन सी। जापान और ऑस्ट्रेलिया दोनों कंट्रीज मिलकर उन्होंने आपस में सहमति व्यक्त की है कि दोनों मिलकर भूरा कोयला से, ठीक है, ब्राउन कोल से हाइड्रोजन का उत्पादन करेंगी, प्रोड्यूस करेंगी। ये आप मैप में देख सकते हैं जापान की लोकेशन, करेंसी जापानीज येन है, कैपिटल टोक्यो और प्राइम मिनिस्टर यहाँ के योशिहिडे सुगा है। अगला क्वेश्चन है, किस कंट्री में पहली बार भारत के ऊर्जा कार्यालय का उद्घाटन किया गया जिसका उद्देश्य एनर्जी सेक्टर में द्विपक्षीय निवेश का विस्तार करना है? यहाँ पर बात की जा रही है आपसे क्वेश्चन में कि कौन सी कंट्री में भारत ने अपना एनर्जी ऑफिस खोला है, ठीक है, और ये क्यों खोला गया है? ताकि एनर्जी सेक्टर में बायलैटरल इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा दिया जा सके। तो इसका सही आंसर है रशिया।
ऑप्शन ए, इंडिया जो है वह रशिया के मॉस्को में इंडिया एनर्जी ऑफिस जो है वह इनॉग्रेट किया। यहाँ पर हम मैप थोड़ा डिस्कस करेंगे रशिया के बारे में। अगर किसी को ऐसा लगता है कि उसे नहीं करना है मैप को तो वो इसे स्किप करके आगे वीडियो को देख सकता है। ठीक है, ये है रशिया। रूस वर्ल्ड का सबसे बड़ा कंट्री है जिसका विस्तार यूरोप के साथ साथ एशिया में भी पाया जाता है। ये दो कॉन्टिनेंट में आता है, यूरोप और एशिया। यहाँ पर आप मैप में देखेंगे यूराल माउंटेन। ये जो यूराल माउंटेन है वह एशियाई रूस को यूरोपीय रूस से, ठीक है, रशिया से अलग करता है। अगर हम बात करें रशिया की जो डेवलप्ड एरिया है, ठीक है, वो ज़्यादातर जो है वह यूरोप में आता है। ये कई सारे पार्ट्स में डिवाइडेड है। यहाँ पर हम एक बार यूराल माउंटेन के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। ये जो यूराल माउंटेन जो है वह वलित पर्वतीय एरिया है जो यूरोप एवं एशिया के मध्य सीमा बनाता है। इस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी जो है वह नरोदनिया है। याद रखना, सबसे ऊंची चोटी जो है यूराल माउंटेन की वह नरोदनिया है, जबकि दूसरी सबसे ऊंची चोटी यहाँ की यमन टाउ है। ये जो पूरा एरिया जो है माउंटेन जो पूरा रीजन है, यह आयरन और और जितने भी हमारे धात्विक खनिज हैं, जितने भी मिनरल्स हैं, ठीक है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन एक बात याद रखना है, यहाँ कोयला नहीं है, मतलब बहुत कमी है कोयले की। रूस को जो है वो कई सारे जो है रीजन्स में डिवाइड किया गया है, जैसे कि मॉस्को ओका रीजन हो गया, यूराल रीजन हो गया, कुछ बास्क इंडस्ट्रियल रीजन हो गया, ठीक है, इस तरह से मतलब चार पांच रीजन्स हैं। आर्कटिक रीजन हो गया और एक है मरमांस्क रीजन। थोड़ा सा इनके बारे में भी जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ये वाले रीजन का जो है पूरा मॉस्को ओका प्रदेश रीजन, ठीक है, ये रूस का वेस्ट एरिया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पे आपको कई सारी रिवर्स भी दिखेंगी, जैसे कि ओका रिवर आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। ओका नदी के मैदानी जो पूरा एरिया है वहाँ पर स्थित है मास्को, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा डेवलप इंडस्ट्रियल रीजन है, ठीक है, रशिया का। जहाँ जनसंख्या का अगर हम घनत्व देखें, अगर यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी देखें तो काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे स्किल्ड वर्कर्स काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। यहाँ पे कॉटन इंडस्ट्रीज़ हैं, ठीक है, और यहाँ पर आज के टाइम पे जो है हर तरह की इंडस्ट्रीज़ मॉस्को में है, ठीक है। यहाँ पर एक जगह है, ठीक है, जिसका नाम है इवानवो। यह सूती वस्त्र उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र है और इवानवो को ही रूस का मैनचेस्टर भी कहा जाता है, तो आप ये बात याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट रीज़न है यहाँ पे ये अगर अभी हमने ये वाला रीज़न की बात करी, वेट, ठीक है, अब हम बात करेंगे यूराल माउंटेन्स वाले रीजन की, ठीक है। रूस के इस एरिया में कोयले को छोड़कर अन्य जितने भी प्रकार के मिनरल्स हैं ना, उनका भंडार पाया जाता है।
अगर हम आयरन की बात करें तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा आयरन मिलता है इस पूरे रीजन में, ठीक है। इसी की वजह से यहाँ पर आयरन और की इंडस्ट्रीज़ और इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज़ का विकास हुआ है। यहाँ पर एक आ, कुछ प्लेसेस हैं जैसे कि आपको ये दिख रहा होगा, ठीक है, येकातेरिनबर्ग, ये सबसे महत्वपूर्ण जो हमारी औद्योगिक केंद्र है वो सबसे ज़्यादा इस पूरे रीजन का है, ठीक है, जो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग पर स्थित है। एक्चुअली अभी हम डिस्कस करेंगे पूरा ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जो है वो पूरा रशिया में स्थित है, तो उसी का ये पार्ट भी है। यहाँ पर इस्पात उद्योग, यहाँ पर जो स्टील होती है ना, स्टील इंडस्ट्रीज़ का काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ है। यहाँ पर आ, अगर हम कुछ और इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पे निजमी टैगिल और मैग्नीटॉर्क्स, ठीक है, मैग्नीटॉर्क्स और एक और नाम मैंने बोला था निजमी टैगिल, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्लेसेस है जो कि इंडस्ट्रीज़ जो है स्टील इंडस्ट्रीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ठीक है। यूराल पूरा जो रीजन है माउंटेन रीजन, यहाँ पर ऊफा और पर्म खनिज तेल भंडार और उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये हमने बात करी उसकी। अगर अब हम बात करेंगे कुजबाक्स औद्योगिक प्रदेश के बारे में। कुजबाक्स वाला रीजन जो है, एक सेकेंड में आपको यहाँ दिखा देती हूँ, ठीक है, ये आप देख रहे होंगे ये कुजबाक्स वाला रीजन है पूरा, ठीक है। कुजबाक्स के बारे में बात करें तो यह वेस्ट साइबेरियन के साउथ भाग में कुजबाक्स प्रदेश कोयला भंडार के लिए अति महत्वपूर्ण है। अभी हमने यूराल वाले जो रीजन में बात करी थी, मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे कोयला की कमी है, लेकिन जो कुजबास वाला जो रीजन है, ये वाला जो रीजन है, यहाँ पर कोयला काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर बिटुमिनस के साथ साथ एंथ्रासाइट कोयला भी पाया जाता है, मतलब यहाँ पर बिटुमिनस और एंथ्रासाइट दोनों कोयले जो हैं वह पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसी में थोड़ा सा और नॉलेज की बात करूँ तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि कोयला काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो आ, हमारी जो आयरन इंडस्ट्रीज़ और आयरन और स्टील और हैवी इंडस्ट्रीज़ का काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ है क्योंकि यहाँ पर कोयला स्थित है, ठीक है। अगर हम इसी एरिया में बात करें, ठीक है, तो उद्योगों के लिए लौह अयस्क की प्राप्ति, यहाँ पे आयरन तो हमें यूरोप वाले रीजन से मिल जाता है, कोयला यहाँ पर है, तो यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा हो गई हैं आयरन आयरन और स्टील की, ठीक है। यहाँ पर कुछ प्लेसेस भी हैं जैसे कि नोवोसिबिर्स्क, ठीक है, ये सबसे बड़ा शहर है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पर जो आर्कटिक वाले रीजन है ना, उसके बारे में भी हम देखते हैं। ये पूरा जो आर्कटिक रीजन आ जाता है रशिया के अंदर, ठीक है, यहाँ पे ये आपको आर्कटिक सर्कल दिख रहा होगा, ठीक है। रूस का यह पूरा जो एरिया है ना, यहाँ पर कई ज़्यादा मिनरल्स हैं, ठीक है। सॉरी सॉरी ये पूरा आर्कटिक रीजन जो है ना, यहाँ पे मिनरल्स नहीं है। मिनरल्स तो हमारे दूसरे में पड़ते हैं ना, क्योंकि आर्कटिक सर्कल में यहाँ पे काफ़ी बिल्कुल भी मिनरल्स नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो वन मिलते हैं ना, वो शंकुधारी वन मिलते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो लंबरिंग, जैसे जिसे हम बोलते हैं लकड़ी चुराई और कागज़ उद्योग का आर्थिक विकास हुआ है। इस पूरे जो रीजन है बाल्टिक सागर के फिनलैंड की खाड़ी के तट पर स्थित, यहाँ पर आपको एक मिल रहा हो, दिख रहा होगा सेंट पीटर वर्क्स, ठीक है। मॉस्को के बाद ये दूसरा सबसे बड़ा शहर है जो देश का सबसे बड़ा बंदरगाह होने के साथ साथ, मतलब सबसे बड़ा पोर्ट होने के साथ साथ ट्रांस साइबेरियन रेलवे का वेस्ट जंक्शन भी है। यहाँ पर अब हमने अगर बात करी है ट्रांस साइबेरियन रेलवे की तो उसके बारे में भी हम देख लेते हैं। ये पूरा जो आप देख सकते हैं, ये पूरा जो रूट जा रहा है, ठीक है, ये आ, हमारा पूरा ट्रांस साइबेरियन रेलवे के सारे जंक्शन है। ये स्टार्ट कहाँ से होता है? ये सेंट पीटर्सबर्ग से स्टार्ट होकर जो व्लादिवोस्टोक जो है, ठीक है, यहाँ तक ये पूरा जो है रीजन है। इसके अंदर कई सारे जो है वह स्टेशंस हैं, जैसे कि सेंट पीटर्सबर्ग से तो ये स्टार्ट होता है, फिर उसके बाद ये Moscow, Kazan, Yekaterinburg, Omsk, Novosibirsk, Krasnoyarsk, Irkutsk, Ulan Ude, Chita, Khabarovsk, Vladivostok, ऐसे ऐसे करके आप देख सकते हैं। ओमस्क हो गया, ठीक है। तो ये पूरा क्या हो गया, ये हमारा पूरा ट्रांस साइबेरियन रेलवे के सारे जंक्शंस हो गए, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपसे ये बात करी, उसके बाद एक और रीजन आता है यहाँ पे मरमांस्क वाला रीजन, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये कौन से पेनिनसुला पे, ये कोला पेनिनसुला पर स्थित है, ठीक है। तो रूस के कोला प्रायद्वीप पर अवस्थित आर्कटिक महासागर का एक बंदरगाह है। ये क्या है, जो आर्कटिक महासागर है ना, उसका यह एक पोर्ट है, ठीक है। जो अगर हम पूरी बात करें थ्रू ऑफ द ईयर, ये पूरी साल जो है यह पोर्ट खुला रहता है, क्योंकि यहाँ नॉर्थ अटलांटिक ड्राफ्ट या फिर आप कह सकते हैं जो नॉर्वेजियन करंट नामक गर्म जलधारा के प्रभाव के कारण शीत ऋतु में भी यह तापमान अपेक्षाकृत उच्च रहता है। मतलब यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो करंट बहती है ना वो गर्म करंट है, नॉर्वेजियन जो करंट है वो गर्म करंट है, जिसकी वजह से विंटर में भी यहाँ का टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा रहता है, तो जिसकी वजह से यहाँ बर्फ़ नहीं जमती है इस पूरे पोर्ट पर, और ये पूरे साल जो है यह पोर्ट खुला रहता है। तो याद रखना कौन सा पोर्ट है, ये मरमांस्क पोर्ट, ठीक है। अब हम यहाँ पर आ, कुछ बात करेंगे कि जो रशिया है ना वो डिवाइडेड है, साइबेरिया के जो प्लेट्यूस हैं, जो मैदान है, ठीक है, उसके हिसाब से जो है वह रशिया को कई और डिवाइड किया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं सेंट्रल साइबेरियन प्लेट्यू, ठीक है, यहाँ पर आपको वेस्ट प्लेट्यू दिख जाएगा, मतलब वेस्ट साइबेरियन मैदान दिख जाएंगे, ठीक है, पूर्वी साइबेरियन प्रदेश दिख जाएगा आपको इस साइड। तो यहाँ पे कुछ नदियाँ भी हैं, उनके बारे में भी देख लेते हैं। हम फर्स्टली बात करेंगे वेस्ट के बारे में, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे आपको दो नदी दिखेंगी मेनली, जो ओब नदी दिखेगी आपको एक तो, ठीक है, ओब नदी के बाद आपको दिखेगी येनिसी नदी रिवर, ठीक है। आइए इनके बारे में भी जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ओब रिवर की, ठीक है। ओब इसकी सहायक नदी इटिश है, ये आपको दिख रही होगी, ठीक है, ये इसकी ना आ, हम ट्रिब्यूटरी बोल सकते हैं, ठीक है, ये इसकी ट्रिब्यूटरी है साइबेरियन के मैदान में। और ये नदी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम पश्चिमी साइबेरियन मैदान की बात करें, अगर हम ओब नदी की बात करें तो ओब नदी जो है वो अल्टाई जो माउंटेन रेंज है, ठीक है, वहाँ से निकलने के बाद यह कारा सागर में ओब की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है, ये जो रिवर है आप याद कर सकते हैं कि जो ओब रिवर है वो कहाँ गिरती है, कारासी में। ठीक है, ये हो गई हमारी पश्चिमी साइबेरियन मैदान के बारे में। अब हम बात करेंगे सेंट्रल साइबेरियन प्लेट्यू के बारे में। ये रहा सेंट्रल साइबेरियन। यहाँ पे आपको जो रिवर्स दिखेंगी वो आपको यहाँ पे पहले पठार के बारे में देखना पड़ेगा जहाँ से रिवर्स निकलती हैं सब। जैसे कि अगर हम बात करें अंगारा का पठार है यहाँ पर, ठीक है, वो आपको दिख जाएगा लेना और ओब रिवर के आसपास। यहाँ पे ये वाला जो रीजन में आपको अंगारा का पठार दिखेगा। फिर आपको यहाँ पे तुंगसा तुंगनसा का पठार दिखेगा। ठीक है, तुंगनसा का पठार आपको ये नॉर्थ में दिख जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ पे शो नहीं हो रहा। ठीक है, और तीसरा यहाँ पे तैमीर पेनिनसुला, तैमीर पेनिनसुला आपको ये वाले रीजन में, ये पूरा रीजन जो है वो पूरा आपको तैमीर पेनिनसुला का दिख जाएगा। ठीक है, तो अंगारा का पठार है, यहाँ से ये एक नदी है अंगारा नदी, वो कहाँ से निकलती है, लेक बेकाल से। ये लेक बेकाल है, यहाँ से अंगारा रिवर रिवर निकलती है जो आगे जाके जो है वह येनिसी रिवर में मिल जाती है। ये बात याद रखना कि जो बैकाल लेक जो है वहाँ से एक नदी निकलती है अंगारा नदी, जो कि येनिसी रिवर में जाके मिल जाती है। येनिसी का मैंने आपको बताया वो कारासी में जाके गिर जाती है। नेक्स्ट है यहाँ पे तुंगनसा का पठार की बात करें तो तुंगनसा नदी है, यह येनिसी की दूसरी महत्वपूर्ण नदी है। ठीक है, तुंगनसा रिवर के बारे में बात की। तीसरी मैंने आपको बात करती हूँ तैमीर की पेनिनसुला के बारे में। ठीक है, यहाँ पे ये आपको नॉर्थ में दिख जाएगा। मध्यवर्ती साइबेरिया के उत्तरी भाग, मैंने आपको बताया था ना ये वाला जो रीजन है ना, ठीक है, अवस्थित यह पूरा एक प्रायद्वीपीय क्षेत्र है। ये कारासी, लैप्टेव सी और आर्कटिक ओशियन से घिरा हुआ है। ठीक है, ये पूरा कौन सा ये बात कर रही हूँ मैं यहाँ पर तैमीर पेनिनसुला की। उसके बाद हम बात करेंगे लेना रिवर की। लेना रिवर आपको मैप में ये दिख रही होगी, ये लेना रिवर है। लेना रिवर जो है वह पूर्व साइबेरियन प्रदेशों में आती है। हम अब हम ईस्ट में आ गए हैं, पहले हमने वेस्ट की बात करी, फिर सेंट्रल की बात करी, अब हम ईस्ट की बात करेंगे। ये नदी जो है वो बैकाल लेक से निकलती है। ये आपको वेट, ठीक है, ये रही लेक बेकाल। ठीक है, यह नदी बेकाल झील से निकलने के बाद मतलब पूरा बर्ख्योंस रेंज में प्रभावित होते हुए लैपटेप सागर में गिरती है। यहाँ पे आप याद रखना जो लैन रिवर जो है वो कहाँ पे गिरती है, लेना रिवर जो है लैपटेप सी में गिरती है। वैसे आप एल एल से भी इसको याद कर सकते हो कि लेना रिवर कहाँ गिरती है, लैपटेप सी में जाके गिरती है। ठीक है, अब हम यहाँ पे एक सियान पर्वत पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो ये पूरा सियान माउंटेन वाला जो रीजन है उसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एक अमूर रिवर दिखेगी, ठीक है। ये रही, ये जो अमूर रिवर है यह नदी मंगोलिया के जो हाईलैंड है वहाँ से निकलने के बाद चीन और रशिया के बॉर्डर बनाती है और फिर यह ऑक्टॉक्स सागर, यहाँ पे आपको सी ऑफ ऑक्टॉक्स दिखेगा, ये रहा, ठीक है। सी ऑफ ऑक्टॉक्स में टर्टरी, यहाँ पर स्टेट ऑफ टर्टरी है ये वाली जगह, ठीक है। तो ये यहाँ पे जाके गिर जाती है अमूर नदी। उसके बाद यहाँ पर हम बेकाल लेक की अगर बात करें तो मैंने आपको दो तीन बार अभी थोड़ी देर पहले भी बताया, बेकाल लेक जो है वह साइबेरिया के, ठीक है, दक्षिण मध्य भाग में अवस्थित यह जो लेक है ना वह वर्ल्ड की सबसे गहरी झील है। ये बात याद रखना, वर्ल्ड की सबसे गहरी झील है बेकाल झील। ये हमने पूरे रीजन्स के बारे में बात कर लिया, कम्प्लीटली रशिया को आज हमने डिस्कस किया है। और थोड़ा सा हम थोड़े से इनमें आ, ये भी देख लेते हैं, यहाँ पे कुछ सी है, ठीक है। तो अगर आप सी की बात करेंगे तो सबसे पहले आपको देखेगा वाइट सी, ठीक है। वाइट सी में कौन कौन सी नदियाँ गिरती हैं ये भी याद रखना, डेविना मैजन नदी, ठीक है, डी और एम याद रखना, डी एम, ठीक है। वाइट सी में कौन करते हैं, डी एम, डेविना और मैजन नदी गिरती है। सेकंड सी आता है हमारा बैरंट सी, बैरंट बैरंट सी में पेचोरा नदी गिरती है, याद रखते हैं बीपी, ठीक है। ब्लड प्रेशर जैसे बोलते हैं उसे याद कर सकते हो बीपी। तो बैरंट सी में कौन सी नदी गिरती है, पेचोरा नदी। वाइट सी में कौन सी गिरती है, डीएम गिरते हैं, जैसे कि डेविना और मैजन नदी गिरती है। थर्ड आता है हमारा कारासी। कारासी कारासी में हमने ये डिस्कस ही कर ली थी कि ओम नदी और येनिसी नदी, ठीक है, दोनों ही वोबल से याद रखना, ओ और वाई कहाँ गिरते हैं, कारासी में जाके गिरते हैं। लैपटॉप सी में मैंने आपको बताया था लेना और याना, दोनों के पीछे नाना आ रहा है, लेना और याना कहाँ गिरती है, लैपटॉप सी में। उसके बाद हम बात करेंगे ईस्ट साइबेरियन सागर की। यहाँ पर कोलियामा रेंज जो है, यहाँ से एक रिवर है, कोलियामा नदी गिरती है। उसके बाद चकची सी है, वहाँ पे कोई रिवर नहीं गिरती है, ये पूरा चकची सी है, ठीक है, इसमें कोई रिवर नहीं गिरती। उसके बाद बैरिंग सागर है, ठीक है, बैरिंग सागर में युकान नदी गिरती है और ऑक्टोक सागर में युकान नदी गिरती है, ठीक है। यहाँ पर हमने अमूर रिवर की बात करी थी जो कि सी ऑफ ऑक्टॉक्स में ही यहाँ पर एक वो थी, मैंने आपको बताया था टर्टर स्ट्रेट है, वहाँ पे जाके गिरती है अमूर रिवर। ये पूरा कंप्लीट रशिया खत्म हुआ है मैप में, ठीक है। आइए आप स्टार्ट करते हैं current affairs, ठीक है। इंडिया जो है वह ओपन कर रहा है एनर्जी ऑफिस मॉस्को में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में संघीय ज्वालामुखी समाचारों में है, यह किस कंट्री में स्थित है? तो इसका सही आंसर है इक्वाडोर, ऑप्शन सी।
ठीक है, ये आप मैप में देख सकते हैं इक्वाडोर। अब हम और मैप में डिस्कस करेंगे, एक एक करके डिस्कस कर लेंगे डेली। ठीक है, इक्वाडोर की कैपिटल जो है वो काइटो है, करेंसी जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर है। ये पूरा रीजन जो है वो इक्वाडोर में आ जाता है। यहाँ पे कोलंबिया और यहाँ पे पेरू है, और यहाँ पे ये याद रखना ये कोस्टल कंट्री है, पैसिफिक ओशियन है यहाँ पर। ठीक है, इक्वाडोर यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ पे जो है वो ये पूरा राख राख हो गया है, एक्चुअली यहाँ पर आग लग गई है, शिटिन एस लिखा हुआ है। ठीक है, तो सेंगे वॉल्केनो जो है वो इरप्ट हो गया है और पूरी जो सिटी है, ठीक है, वह राख से भर गई है। ठीक है, रेस्पिरेटरी सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है सिटी में। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने एटीट्यूडनल वेरिएशन के अध्ययन के लिए sounding rocket R H five sixty launch किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है एक साउंडिंग रॉकेट जिसका नाम क्या है, इसका नाम है आर एच फाइव सिक्सटी। ठीक है, आर एच फाइव सिक्सटी जो स्टडी करेगा एटीट्यूडनल वेरिएशन को, तो इसका सही का आंसर है वो है इंडिया की इसरो, ऑप्शन बी। इसरो जिसने लॉन्च किया है sounding rocket R H five sixty, Indian Space Research Organisation I S R O की फुल फॉर्म है, जिनके द्वारा लॉन्च किया एक साउंडिंग रॉकेट जो स्टडी करेगा जो हमारे एटीट्यूडनल वेरिएशंस होते हैं। ठीक है, जितनी भी वाइंड्स हो गई, जो हवाएं होती हैं, विंड्स सॉरी, जितनी हवाएं हो गई, ठीक है, और जो प्लाज्मा डायनामिक्स हो गए, ठीक है, तो इनमें जो वेरिएशन आता है विंड्स के साथ जो है, ठीक है, तो उनके बारे में जो वेरिएशंस आते हैं उनकी स्टडी करने के लिए ये रॉकेट लॉन्च किया गया है श्रीहरिकोटा स्पेस सेंटर से। श्रीहरिकोटा जो स्पेस वो है पोर्ट, वहाँ से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में असोला भट्टी वन्य जीव अभ्यारण्य समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? तो असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है? दिल्ली में स्थित है। एक्चुअली ये जो असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, इसमें काफ़ी ज़्यादा माइनिंग होती थी, तो यहाँ पे बहुत बड़े बड़े गड्ढे हो गए थे माइनिंग कर करके। ठीक है, तो अब अब न्यूज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जो ridge management board, supreme court ने बताया था कि एक रिज मैनेजमेंट बोर्ड बनाओ, काफ़ी पहले की बात है ये, उन्होंने डिसाइड किया है, मतलब एक एक्सपर्ट कमेटी ने प्रपोज किया है कि जो डंपिंग इनर्ट होते हैं, जो रिएक्टिव नहीं होते, नॉन रिएक्टिव वेस्ट जो होता है ना, उस आप उस वेस्ट को जो है वह असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में डाल दो। ठीक है, क्योंकि वहाँ ऑलरेडी माइनिंग की वजह से काफ़ी बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं, तो उनमें आप इस इनर्ट वेस्ट को जो है वह डाल दो, क्योंकि जो इनर्ट वेस्ट होते हैं वो नॉन रिएक्टिव होते हैं। जैसे कि यहाँ पे होता क्या है, ये हमारे इनर्ट वेस्ट होते क्या हैं पहले आप ये जान लीजिए।
ये इस तरह का वेस्ट होता है, ना तो ये बायोलॉजिकली और ना ही केमिकली या रिएक्टिव नहीं होता है, ठीक है। ये डिकम्पोज भी नहीं होता और डिकम्पोज होता है तो बहुत स्लो स्लो होता है। जैसे कि आप याद देख सकते हैं, मेटल हो गया, कोई वुड हो गई या ब्रिक्स हो गई, मैसनरी, सीमेंट की जो कंक्रीट होते हैं, छोटे छोटे पत्थर होते हैं वो हो गए, ठीक है, मेटल हो गई, ट्री की ब्रांचेस हो गई, ठीक है, या बॉटम ऐश हो गया, क्वालिफाइड बॉडी से जो निकलती राख है, वो सब जो है वह जो वेस्ट है उसको अलाउ किया गया है, मतलब इस तरह का सजेशन रखा गया है कि वह असोला जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पर जो है वह इस इनर्ट वेस्ट को जो है वह वहाँ पर डाल दीजिए। तो यहाँ पर यही सारी प्रॉब्लम बताई है कि इस ये जो इनर्ट वेस्ट होता है ये मतलब इससे कई सारी मतलब स्पेस की ज़रूरत है इसको आपको वेस्ट को डालने के लिए, ठीक है। तो असोला में इस तरह का वेस्ट भी है और ये इस तरह का वेस्ट है जो कि हमारे एनवायरनमेंट को या फिर ह्यूमंस को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता। अगला क्वेश्चन है, स्टैंड अप इंडिया योजना के तहत कितने प्रतिशत खाता धारक महिलाएं हैं? तो स्टैंड अप इंडिया स्कीम के तहत जो अकाउंट होल्डर वुमेन्स हैं वो 81% है, ऑप्शन बी। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विमेंस की जो भागीदारी है, ठीक है, वो अब हर फील्ड में बढ़ रही है। ये इस तरह की रिपोर्ट में बात की गई है कि स्टैंड अप इंडिया में जो लोन ली गई है वह 80% विमेंस ने ली है। सत मुद्रा की स्कीम की बात करें तो वहाँ पे भी लोन जो ली गई है वह 70% ली गई है। प्रधानमंत्री जनधन योजना की बात करें वहाँ पे 20 करोड़ वुमेन बेनिफिशरीज हैं। अटल पेंशन योजना की बात करें तो वहाँ पे 93 लाख वुमेन सब्सक्राइबर हैं। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति जो बीमा वाली योजना है, ठीक है, वहाँ पे 40% वुमेन्स ने अपना एनरोलमेंट कराया है। स्टैंड अप इंडिया स्कीम, अब यहाँ पे जो कुछ जो स्कीम्स हैं जैसे कि स्टैंड अप इंडिया स्कीम्स, उनके बारे में हम ये देख लेते हैं कि ये स्कीम जो है कब कब स्टार्ट हुई थी, ठीक है। तो याद रखना स्टैंड अप इंडिया स्कीम जो है वो 2016 में स्टार्ट की गई थी। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 2015 में, प्रधानमंत्री जनधन योजना 2014 में, अटल पेंशन योजना 2015 में, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 2015 में, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 2015 में लॉन्च की गई थी। अगला क्वेश्चन है, असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड के एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है पल्लव महापोत्रा, ऑप्शन ए। पल्लव महापोत्रा को जो है वह असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जो है होती है, ठीक है, इंडिया लिमिटेड का एमडी और सीईओ अपॉइंट किया है। असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी इस तरह की कंपनी होती है जब भी कोई लोन लेता है और अगर वो रिकवर नहीं हो पाता लोन, तो जो बैंक्स होती हैं, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वह रिकमेंड करते हैं, ठीक है, कोई भी असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को, ठीक है, वह बीच में अपना कुछ शेयर लेती है और कोशिश करती है कि बैंक को कुछ परसेंट तक जो है, मतलब अगर सौ परसेंट की रिकवरी है और बैंक को लगता है कि सौ परसेंट ही पूरे जा रहे हैं, अब कोई भी लोन नहीं आ पाएगा, तो असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जो भी उनके द्वारा कोलेट्रल जमा किया होता है उसको बेचकर या फिर प्रेशर डालकर थोड़ा सा, ठीक है, तो जो पार्टी होती है उससे कोशिश करते हैं कि कुछ ना कुछ मतलब रिकवर हो जाए, तो बीच में इनका भी अपना हिस्सा होता है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हेरात त्यौहार निम्नलिखित में से किससे संबंधित सबसे बड़ा त्यौहार है, तो हेरात फेस्टिवल जो है वो कश्मीरी पंडित से रिलेटेड है। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रू एंड फॉल्स में आई सी ए आर जिसने जीता है एफ ए ओ के द्वारा दिया गया King Bhumibol world soil day, F A O जो कि स्टैब्लिश हुआ था 1945 में। इंडिया और उज्बेकिस्तान ने पार्टिसिपेट किया है जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज में जिसका नाम है दस्तलिक सेकंड। नेक्स्ट है गिरीश चंद्र मुर्मुरु, ठीक है, जो कि कैग है इंडिया के, वह अब यूनाइटेड नेशन के एक्सटर्नल ऑडिटर के चेयरमैन बने हैं उनके पैनल के, ठीक है। रामागंडम ये न्यूज़ में है, ये प्लेस रामागंडम जो है वह तेलंगाना में स्थित है। आप सभी के लिए ये क्वेश्चन है कि हाल ही में समाचारों में देखे गए विश्व के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है। इसी के साथ साथ मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स वाली जो मिनिस्ट्री है, क्या उसने लॉन्च किया है मेरा राशन मोबाइल एप्लीकेशन। सचिन तेंदुलकर, ठीक है, जो क्या यह टेरिटोरियल आर्मी में कैप्टन अपॉइंट हुए हैं, ये पहले सर्विंग एमपी हैं जो ऑलरेडी सर्व कर रहे हैं as a MP member of parliament के रूप में। स्वामी चिदम्बर नंदा, ठीक है, क्या यह फाउंडर है श्री रामाकृष्ण तपोवन तपोवनम आश्रम के, जो कि तमिलनाडु के तिरुच तिरुचिरापल्ली में है। नेक्स्ट जो है वह है जीएम सामंथा, क्या ये अपॉइंट हुए चीफ स्टैटिस्टिशियन ऑफ इंडिया। इसी के साथ आज का करंट अफेयर यही समाप्त होता है। Thank you so much.